नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से Medicine Education में। आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कॉपर टी के बारे में, जिसको हम IUD भी बोलते हैं, इंट्रा यूट्रा डिवाइस भी बोल सकते हैं। कॉपर टी एक छोटी सी डिवाइस है जो प्लास्टिक की बनी होती है और इसके ऊपर कॉपर लिपटा होता है और जो धागा होता है वो नीचे की साइड में होता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। ये बहुत ही अच्छा गर्भ निरोधक उपाय है। जिन महिलाओं को अपने प्रेगनेंसी में गैप चाहिए, कि जिनको अपने नेक्स्ट जो बच्चा है कि एक बच्चे के बाद में या दो बच्चे के बाद में उनको गैप चाहिए कि 3 साल का या 5 साल का, तो उनके लिए ये जो तरीका है गर्भ निरोधक का, कॉपर टी लगाना, ये बहुत ही अच्छा और फायदेमंद हो सकता है। इसका यूज कैसे करते हैं? ये जो डिवाइस है कॉपर टी, वो यूट्रस में लगाई जाती है और ये पीरियड के चौथे और पांचवें दिन लगाई जाती है। कि किसी महिला को जैसे पीरियड के 3 या 4 दिन तो नॉर्मल चलता है, तो आप चौथे दिन या पांचवें दिन इसको लगा सकते हैं। अब जान लेते हैं किन किन महिलाओं को कॉपर टी नहीं लगाई जाती। एक तो जो महिलाएं अभी तक गर्भवती नहीं हुई है उनको कॉपर टी नहीं लगाई जाती। दूसरा, जिन महिलाओं के बच्चेदानी में किसी प्रकार की सूजन है या इन्फ्लामेशन हो गई है तब भी नहीं लगाया जाता। तीसरा, जिन महिलाओं के पीरियड हेवी है, कि पीरियड में जो ब्लीडिंग है वो बहुत ज़्यादा है, तब भी उन महिलाओं को कॉपर टी नहीं लगाई जाती। चौथा, जिन महिलाओं के डायबिटीज़ है या जिनकी डायबिटीज़ कंट्रोल में नहीं है उनको भी ये नहीं लगाई जाती। अब जान लेते हैं इसके कुछ क्वेश्चन है कि जैसे कॉपर टी लगाते हुए दर्द बहुत ज़्यादा होता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कॉपर टी लगाते हैं उसमें सिर्फ 5 ही मिनट का टाइम लगता है और बिल्कुल भी दर्द नहीं होता है। हाँ, थोड़ा खिंचाव ज़रूर आ सकता है, तो उसके लिए आप कोई पेन किलर ले सकते हैं। दूसरा जो महिलाओं का क्वेश्चन है कि कॉपर टी जो है वो यूट्रस की दीवार को छेद करके पेट में या आंत में ना प्रवेश कर जाए, तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जब भी आप कॉपर टी लगवाएंगे तो एक एक्सपीरियंस और बहुत ही अच्छे डॉक्टर की देखरेख में कॉपर टी लगाएं और आप कंफर्म कर लें एक अल्ट्रासाउंड करवा के कि कॉपर टी अपनी जगह पे है या नहीं है। तो ऐसा भी नहीं है।
तीसरा, इसके अंदर कि इंटरक्रॉस के टाइम पे या सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाते हुए अपने मेल पार्टनर को इससे किसी प्रकार की चुभन या दर्द हो सकता है, तो ऐसा भी नहीं है, इससे भी किसी प्रकार का कोई फर्क नहीं पड़ता है। आगे क्वेश्चन रहता है कि इससे वजन बढ़ जाता है, तो ये भी सिर्फ और सिर्फ एक भ्रम वाली बात है, क्योंकि इसके अंदर किसी प्रकार के हार्मोन नहीं होते हैं। इसमें सिर्फ और सिर्फ कॉपर लिपटा हुआ होता है जो लगातार आयन अपने जो है वो रिलीज करता है, जिसकी वजह से जो शुक्राणु है उनको ये डैमेज कर देता है, जिससे महिला गर्भवती नहीं हो सकती। आगे बता देता हूँ इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं। जैसे महिलाओं में जो पीरियड है वो इरेगुलर हो सकते हैं, उनकी पीठ में दर्द हो सकता है, पेट में किसी प्रकार का दर्द हो सकता है और उनके वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम हो सकती है, पीरियड इरेगुलर हो सकते हैं, जैसे कभी 10 दिन पहले आ गए, कभी 10 दिन बाद में हो गए। ये बहुत ही रेयर केसेस में ऐसा होता है, 99% केस में ऐसा नहीं होता है, लेकिन कुछ इसके साइड इफेक्ट देखने को मिले हैं। तो जिन महिलाओं को अपने बच्चे के बाद में गैप रखना होता है उनके लिए ये गर्भ निरोधक तरीका बहुत ही अच्छा है। ये 3 साल की IUD आती है, 5 साल की और 10 साल की। ये आप 3 साल का गैप रख सकते हैं, 5 साल का गैप रख सकते हैं और 10 साल तक भी इसमें आप यूज कर सकते हैं। धन्यवाद।